कभी कल्पना करिए, आपके माध्यम से मैं कहना चाहता हूं कि अगर सचमुच हनुमान जी की एंटिटी यहां वापस आ जाए तो सबसे पहले तो ऐसे भक्तों को बोलेंगे कि तुम तो मुझे समझे ही नहीं। जहां इस देश को भूखमरी पे बात करनी चाहिए थी, बेरोजगारी पे बात करनी चाहिए थी, अर्थव्यवस्था का हर क्षेत्र लहूलुहान है, लेकिन देखिए कहां बात हो रही है। लाउड स्पीकर, बुलडोजर, रमजान, Ram Navami, Hanuman Chalisa, मैं यहां पढ़ूंगा, मैं वहां पढ़ूंगी, कमाल की बात है।
पहला सवाल, महाराष्ट्र से लेकर के Hanuman Chalisa का विवाद, उस पर जो भी दाएं बाएं हुआ वो दिल्ली तक भी पहुंचा है। आरजेडी के सांसद होने के नाते इस इस पूरे विषय को, पूरे घटनाक्रम को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, स्पष्ट तौर पे आपसे कहूं कि चिंतित भी हूं और चिंतित छोटे स्केल पे नहीं, और मैं अकेला नहीं हूं, करोड़ों देशवासी चिंतित हैं। हिजाब, रमजान, रामनवमी, चलते चलते आप देखिए आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष में कहाँ तो हमें सेलिब्रेट करना था idea of freedom, equality, justice, और कहाँ हम कहाँ उलझे हुए हैं। लाउड स्पीकर, Hanuman Chalisa, ये एक तरह से हमारे सामाजिक जीवन, लोकतांत्रिक जीवन में पतन का एक बहुत बड़ा द्योतक है। वो एक मोहतरमा कहती हैं कि मैं यहाँ मातोश्री में पढ़ूंगी, दूसरी एक और लेडी हैं वो कहती हैं कि मैं अमित शाह जी को लिख रही हूँ सात लोक कल्याण मार्ग में Hanuman Chalisa. हमने क्या बना दिया अपने ईश्वरों को, भगवान को। मैं मैं समझता हूं कि अगर कभी कल्पना करिए, आपके माध्यम से मैं कहना चाहता हूं कि अगर सचमुच हनुमान जी की एंटिटी यहां वापस आ जाए तो सबसे पहले तो ऐसे भक्तों को बोलेंगे कि तुम तो मुझे समझे ही नहीं। वही हाल मर्यादा पुरुषोत्तम का होगा। तो मूलतः हमने इन्हें राजनीतिक औजार बना के रख दिया है। और जहां इस देश को भूखमरी पे बात करनी चाहिए थी, बेरोजगारी पे बात करनी चाहिए थी, अर्थव्यवस्था का हर क्षेत्र लहूलुहान है, लेकिन देखिए कहां बात हो रही है। लाउड स्पीकर, बुलडोजर, रमजान, Ram Navami, Hanuman Chalisa, मैं यहां पढ़ूंगा, मैं वहां पढ़ूंगी, कमाल की बात है।
अच्छा, पढ़ने को लेकर के अब उस पर भी देखिए ये भी कहा जा रहा है कि आरोप बल्कि लग रहा है कि देखिए महाराष्ट्र की सरकार ने तो सीधा राष्ट्रद्रोह का मुकदमा ठोक दिया।
देखिए, राष्ट्रद्रोह का मुकदमा तो इस देश में अब ये हालत हो गई है कि एक कॉमेडियन पर राष्ट्रद्रोह लग गया कि जो उसने कॉमेडी की ही नहीं थी। एक कवि जेल में सड़ा दिया गया कि उसकी कविताओं से देश की सुरक्षा को खतरा था। तो मुझे तो अवतार सिंह पाश नजर आते हैं कि देश की सुरक्षा को खतरा नहीं है। ये जो रसूखदार लोग हैं ना, इनको जब जब अपनी सुरक्षा पे खतरा दिखता है तो ये सेडिशन लॉ लागू करते हैं। ये ब्रिटिश जमाने का सेडिशन लॉ, जिसकी पूरी इंटरप्रिटेशन आज के दिन में ये हो गई है, मुख्यमंत्री हूं या प्रधानमंत्री हूं, कि मैं राज्य हूं, मैं ही देश हूं, तो देश के खिलाफ कुछ होना हो, अगर अपने मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री जी से आप सवाल करें तो आप सेडिशन के दायरे में आ रहे हैं। तो ये मॉकरी है, मॉकरी ऑफ जस्टिस है, और ये एक ना एक दिन सबको परेशान करेगा। अभी भले कुछ लोग ताली बजा रहे हो।
मेरा जो आखिरी सवाल है वो उस चुनाव को लेकर के है जिसमें अभी शायद दो तीन महीने का समय बाकी है, और इसमें जो बयान शुरू हुए अखिलेश यादव की ओर से आए कि राष्ट्रपति के लिए अगर कोई पद होता है और अगर विपक्ष तैयार कर रहा है तो वो कोई गैर कांग्रेसी या गैर बीजेपी शासित हो। आरजेडी के पास भी एक इलेक्टोरेट है बिहार में, उसकी भूमिका क्या होगी?
देखिए, मैं समझता हूं कि ये आ, स्ट्रीट कॉर्नर में बात नहीं होगी। साझा विपक्ष आ, एक आरंभिक चर्चा करेगा, मुझे उम्मीद है। और मेरा मानना है कि राष्ट्रपति के पद पर जो भी विपक्ष का साझा उम्मीदवार हो वो उस कद के का हो जो उस पद के अनुरूप हो। लगे कि एक व्यक्ति है जिसमें राष्ट्र संविधान के महफूज रह, रहने की संभावनाएं देख रहा है। मैं समझता हूं कि आने वाले हफ्तों में इस पर प्रक्रियाएं शुरू होंगी। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी जी बाकी नेताओं से भी मिलेंगे और एक साझा विकल्प के तौर पर निर्णय किया जाएगा, क्योंकि इलेक्टोरल कॉलेज जो है वो बिल्कुल बीजेपी के फेवर में नहीं है और इसकी चिंता है भारतीय जनता।